अभी रिसेंटली गेम अफ लीट को मिस्टर बीस्क ने चैलेंज किया था जिसमें गेम अफ लीट को दो वाडन्स को एक ही टाइम पे मारना था गेम अफ लीट ने तो वो चैलेंज कम्प्लीट कर दिया लेकिन गेमर फ्लीट ने हमें भी चैलेंज किया था कि हमें भी दो वाडिन्स को एक ही टाइम पे मारना है तो उस चैलेंज को मैंने भी करने का ट्राइ किया तो चलिए देखते हैं कि मैंने उस चैलेंज को कैसे किया तो चलिए मैं दिखा देता हूं कि मैंने कौन-कौन से टूल्स और कौन सा आर्मर ली है मैंने ये वाला आर्मर ली है ये वाली स्वोर्ड ली है ये वाला बो ली है और ये वाली आक्स ली है यहाँ पे मैंने कुछ पोशिंस भी ली है तो चलिए पहले में नाइट विजन का पोशन पी लेता हूं ताकि सब कुछ क्लियर दिखे अभी में स्ट्रेंथ और रीजेनरेशन का पोशन थोड़ा हैंडी कर लेता हूं अभी बिल्डप कर लेता हैं और अभी रीजेनरेशन का पोशन मार लेता हैं और यहां पे गोल्डेन एपल भी खा लेते हैं यह लिया वाडन का स्पॉन एग यह पे कॉप वेब लगा देते हैं और यह दोनों वाडन स्पॉन अभी उने वाली एकदम इंटेंस वाइट यहां पे थोड़ा बोस इनको मार देता हूं अब यहां पे स्ट्रेंथ को पोशन पी लेते हैं और यहां पे अभी स्वार्ड इनको पे स्पैम कर देते हैं इनकी बहुत होती है और इनका सॉनिक बूम अटैक बहुत ही ज्यादा डैमेज देते हैं अरी मर भी को यह पहला वाडन दूसरे वाडन को मैं अपनी पीवीप स्किल्स से मारूंगा से पहले प्रेवक्राइब रिजनेशन और स्ट्रेंथ का पोशन ले लेते हैं और हीलिंग का पोशन भी ले लेते हैं हीलिंग पोशन यूस लिए मूझ करते हैं और अभी वाडन को मारते पीवीप स्किल्स से आणए थो अब हुआ अच्छा दे धिया है यह बर्ट पकेट्स कि यूज कर लेते हैं कि ये थोड़ा हीर कर लेते हैं। प्डुल करसे हम और आधा मृतलग तुल में थोड़ा बनारीजांग। कर लेते हैं नोट अवारीज गाया। इस्ट्रंथ कोरा दैता हैं। गया तेरा यह शील्ड अप और यह यह मर जल्दी मन ना अरे भाई इत्तर डैमेंज मते अरे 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 फाई 1.5 HP और यह खतम वार्डन ओ भाई मज़ा आ गया बहुत इंटेंस फाइट थी भी मेरी हार्ट बीट बहुत तेज हो गई थी सिर्फ 1.5 HP पे छोड़े हैं मुझे उसने वही मज़ा आ गया दोनों स्कल्क कैटलिस्ट कलेक्ट कर लेता हूँ और यह देखो प्रूफ मैंने दो-दो वार्डन मारे हैं मज़ा आ गया और गेम अफ लीट अगर आप यह वीडियो देखने तो नीचे एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजेगा उससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी ऐसी वीडियो बनाने के लिए और मैं मिलता हूँ आप सभी से ऐसी किसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक्स फुर वाच बाइ